हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
बाड़मेर कोंग्रेस के विधायक और प्रत्याशी मेवाराम जैन के काफिले पर हमला, लेकिन पुलिस ने बताया महज एक हादसा। विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी और मौजूदा विधायक मेवाराम जैन के काफिले पर हमला करने का मामला सामने आया है। दरअसल बाड़मेर विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी मेवाराम जैन के अनुसार मगने की ढाणी में सभा करने के लिए जा रहे थे। उस दौरान भाजपा प्रत्याशी कर्नल सोनाराम चौधरी के गुर्गों ने उन पर हमला करने के लिए काफिले में चल रही एक गाड़ी में तोड़फोड़ कर दी, जिससे एक स्कॉर्पियो गाड़ी को काफी नुकसान हुआ। घटना के बाद सदर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और पूरे घटनाक्रम की जानकारी ली। हालांकि पुलिस ने हमले की घटना से इनकार करते हुए कहा कि काफिले में चल रही गाड़ियां आपस में भिड़ी हैं, जिससे स्कॉर्पियो गाड़ी को नुकसान हुआ है। हमले जैसी कोई बात नहीं है। ड्राइवर से बातचीत की तो उसका कहना है कि कुछ लोग पहले से ही गाड़ियों में सवार थे, उन्होंने ओवरटेक किया और विधायक को हानि पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन वो अपने मकसद में नाकामयाब रहे। मौके पर पुलिस अधिकारी भी पहुंचे, घटना की जांच शुरू कर दी। बाड़मेर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।